आपने तीन दिन पहले समाज़वादी पारिटी की रास्तिय ध्यक्स का एक वक्ता दे सुना होगा आपने देखा होगा जो गोड़ने जो अपरादी जो माफिया प्रदेश के अंदर गरीबां और व्यापारियों की संपत्य को कबजा करके अपनी हुएलियां खड़ी करते थे इस समय कितनी मजबूती के साथ उनकी चाती पर सासन का बुल्डो जर चला है तो आप देखी रहे होंगे होगे रोजन ने रहा हैं आपको किस्ते घानी सुनने को मिननाई होंगे को लेकिन वह माफियाओं के उपर यह सब करवाई क्यों हो रही है या उनकी सानभुदी गाउं के लिए नहीं किसान के लिए नहीं नाजवान के लिए नहीं महिलाओं के लिए नहीं उनकी सान्भूति माफियाओं के प्रफी है और माफियाओं के प्रफी सान्भूति रखने वाली साज वाली पार्टी को क्या हमारा वोड़ जाना चाहिए क्या आखे पूछना चाहता हूँ क्या हमें वोट देना चाहिए? आखे पूछता हूँ क्या हमें वोट देना चाहिए? तो फिर सरकार ने अपनी योजनाओं का धार चाती को तो नहीं बनाया हमने जाती के नाम पर वोट नहीं जाती के नाम पर कोई योजना नहीं थी हमने तो कहा सब का साथ सब का विकास जब सब का साथ और सब के विकास का कारे है तो भाईो बेनो वोट भी सब का भारती जनता पार्टी को पढ़ना चाहिए यही अपील करने के लिए आज मैं आपके बीच यहां पर बस्तिक हुआ हूँ लोग सबाद चुनाओं में जब मैं आया था तब लोग मुस्ते एक बात को कहते थे कि योगी जी आप लोग कहते हैं कि राम लदा हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे लेकिन इतने दिन हो गए क्या आप आप तारीक भी बताएंगे और भायो बेलो आज तारीक बताने ही नहीं आपको यह बताने के लिए भी आया हूं कि अयुद्या में भगमार राम के भग् डिर्मांन का कारय आगे बढ़ चुपा है कोई हम से लाएना कि लुए कौट केmän एक अधिस्त दिया कि धर्मकरिवर्तन परिवारतन के लिए जाती साधी ब्याव के लिए धर्म प्रवर्तन आउस्यक नहीं नहीं किया जाना चाहिए इसको मानिता नहीं मिलनी चाहिए और इसलिए सरकार भी निर्णा दे रही है कि हम लग जिहाद को सक्ति से रोपने का कारे करें एक प्रभावी कानून बनाएंगे चापू वेस में चोरी चुपे नाम चुपा करके सुरूप चुपा करके जलोग पहन बेखियों की चत के साथ खिलवार करते हैं उनको पहले से मेरी चेतावनी अगर वे सुद्रे नहीं तो राम नाम सक्त्य है कि यात्राब लिकतने वाली ह हम लोग मिसन सक्ति के कारिक करम को इसी लिए चला रहे हैं मिसन सक्ति के का मतलई है कि हम हर बेटी को हर बहन को सुरक्षा की गारंटी देंगे लेकिन उस सब के बाद जोग अगर किसी ने गुस्ताहस किया तो आपरेशन सक्तिया तयार है और आपरेशन सक्ति का उते से ही है कि हम लोग हर हाल में उनकी सुरक्सा करेंगे बहन और बेटियों की सुरक्सा और उनके सम्मान की रक्सा करेंगे और इसी दिसे ओप्रेशन सक्ति के इस कारिकरम को आगे बढ़ाने के साथ जो हम चलने हैं नियाले के अबेश का भी पालन होगा और पहन बेटियों का भी सम्वान होगा आज के सौसर पर वायो बेनों इसी दे गरीद किसान मौज़मान के बेटे को यहां पर भारती चंता पार्टी ने अपने प्रत्यासी के रूप में आपके बीच उता रहा है मनोच कुमार सिंग्जी एक छात्र नेता रहे हैं सीदे सादे जंता से जड़ेवे किसानों से जड़ेवे बाज़मानों से जड़ेवे निस्वात भाव के साथ जंता के एकों के लिए कारे करने वाले और मैं मौलानी विदानसवा छेतर की जंता से इस बारे में पील करूँगा जंता के हिद के लिए इमानदारी से कारे करने वाले लोगों को समर्तन मिलना ही चाहिए और ये जनता के पीड़ा 가서 जानते हैं किसानों की पीड़ास को जानते हैं और हो इसंटा कि सबार्ब करते हैं लिए वारती चंटा पार्टी में संभव है अन्य दलो में नहीं अन्य दलो में क्या कॉंग्रेस में संभव है कि वहां का अप्जक्स कोई बाहरी बेती बन जाएगा क्या समाजवादी पार्टी में संभाव है और इसलिए ठिकट भी एक सामान्य कार्यकरता को आपके बीच के कार्यकरता को भारतिय जन्ता पार्टी में दिया आप सबसे फील है कमल चुनाचिन पर मनोच कुमार सिंग्जी को भारी मतों से पिज़ेई बना के लखनों पहुचाएंगे सभी लोग मुझे बताएंगे इदार उदार सभी लोग एक बार हाथ कड़ा करके मेरे सामने तुड़ा बता दो इतनी भारी संख्या आपकी है और इ स्मार्ट फोन का इस्तिमाल करके नातेदार रिस्तेदार हिक्रकार सुख्चिंता कर इन सब को बताने क्या हो सकता है कमल चुनाचिन पर मनोच कुमार सिंग्जी को तीन मौमपर को भारी मतों से विज़ेई बनाने के फील करते हुए मैं गानी को देता हूं पिराम जैजे ज अभी बाकी है